हेलो दोस्तों हमारे चैनल VS Online Tips में आप सभी लोगों का एक बरफी से बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों अगर आप सहीद नंद कुमार पटलवी स्विद्यालाय में एडमिशन लेने के लिए आप फॉर्म रजिस्टर किये हैं तो दोस्तों सहीद नंद कुमार पटलवी स्विद्यालाय का जो है कॉलेज मेरिट लिस्ट आना सुरू हो गया है आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल से ही कॉलेज का मेरिट लिस्ट कैसे देख सकते हैं और आप अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं कॉलेज का मेरिट लिस्ट चेक करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के ब्राउजर को ओपन करेंगे यहाँ पर दोस्तों आकर आपको नंद कुमार पटल यूनिवर्सिटी लिखे सर्च कर देना होगा उसके बाद दोस्तों आपके समने एक पहला वेबसाइट देगे का snpvac.in यहाँ पर आपको क्लिक करना है इसके बाद आप सहीद नंद कुमार पटल यूनिवर्स भी दाला के अबचल वेबसाइट पर आ जाएंगे उसके बाद दोस्तों उपर में एक online portal college student करके एक place से सोब्वने लगेगा आपको दोस्तों नीचे आना है और आपको यहाँ admission की section देखेगा hier आपको क्लिक कर देना है उसके बाद आपके सामने इस प्रकार से एक नया page open हो जाएगा आपको दोस्तों थोड़ा से उपर आना है उपर आने का बाद आप इस प्रकार से देख सकते हैं थार्ड नमबर पर आपको college and course subject wise final mate list देखने को मिल जाएगा यहां दोस्तों हमें simply click कर देना है जैसे दोस्तों click करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से एक नए पेज उपन हो जाएगा सबसे पहले दोस्तों यहां face one के यहां mate list यानि पहला सूची यहां पर जारी हो गई है तो चलिए दोस्तों यहां पर सबसे पहले institute लिख है वहां select करेंगे और हम अपना college select कर लेंगे जहां हम farm apply किये थे तो चलिए दोस्तों college select कर लेने के बाद आपको नीचे आना है और आपको नीचे examination के एक section दीखेगा select पर आपको click करना है और आप देख सकते हैं BA part 1 और BAC part 1 bio group का यहां merit list जारी हो गया तो चलिए दोस्तों BAC part 1 का merit list देखना है तो हम यहां पर click कर देना होगा उसके बाद दोस्तों subject group पर यहां पर कुछ नहीं है तो यहां पर आल पर आपको select करना है और नीचे search के button पर आपको search कर देना है जैसे दोस्तों आप search करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से एक नए page open हो जाएगा उसके बाद जैसे दोस्तों नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से दोस्तों हमारा merit list सो हो जाएगा जैसे दोस्तों आप नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं सारा दोस्तों यूजर आड़ी नाम दिखेगा फादास नेम केटेगेरी एकस सर्विसमें सारा डिटल यहां पर दिखेगा सांते दोस्तों आपको ओवरल परसेंटेज भी देखने को मिल जाएगा कि इस कॉलेज में हाइस्ट परसेंटेज कितना गया है तो दोस्तों यहां 96. इसके बाद दोस्तों आपको इस प्रकार से अपना नाम चेक कर लेना है कि सारे यहां पर लिस्ट आपको मिल जाएगा तो दोस्तों यहां 56 कैंडिडेट का नाम आया है तो चलिए लास्ट का परसेंटेज देखेंगे तो दोस्तों यह है 48.67 मतलब बहुत काफी कम गया हुआ है तो आपको चेक कर लेना है कि आपका नाम इस कॉलेज के लिस्ट में है या नहीं तो दोस्तों इस प्रकार से आप किसी भी कॉलेज का मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं तो दोस्तों बहुत सारे कॉलेज का अभी मेरिट लिस्ट अपडेट नहीं हुआ है लेकिन एक- सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में